हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आज ये डीआई की सेकंड क्लास है हमारी और फर्स्ट क्लास ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, कर चुके हैं और ये बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। दो क्लासें और पूरे 25 नंबर। देखिए अरिथमेटिक में छोटे छोटे पांच नंबर का पोर्शन आएगा, वो आप बना लोगे। क्यों? इतनी कैलकुलेशन तो मैंने डीआई के थ्रू आपको सिखाई दी है और थोड़ा बहुत तो आप भी तो जानते हैं। तो 20 नंबर डीआई के थ्रू आपको मिलने वाले हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब आज सेकंड क्लास डीआई की देखेंगे और आज का थोड़ा सा लेवल आपको अप मिलेगा क्योंकि फर्स्ट लेवल और बेसिक चीजें हम लोगों ने फर्स्ट क्लास में ऑलरेडी कवर कर रखी हैं। सेकंड अब क्लास में थोड़ा सा लेवल अप होगा। सबसे पहले ये डीआई आप देख पा रहे होंगे, इसका पैटर्न समझ लीजिए कि ये एक आगंतुक है और टोटल आगंतुक कितने हैं? 400 आगंतुक हैं। और यहाँ पर ये डेज दिए गए हैं, डेज हैं शुक्रवार, शनिवार, रविवार, और उन डेज में पर्टिकुलर मेल और फीमेल का जो रेशियो है वो दे रखा है। पहले मेल है और बाद में फीमेल है। पहले आप देख रहे हैं मेल है और फिर क्या है, फीमेल है। क्लियर? पहले मेल है और फिर फीमेल है। चलिए सवालों के थ्रू चलते हैं और फिर देखते हैं। ये देखिए पहला सवाल आ चुका है आपके पास, पहला सवाल आपके पास आ चुका है और पहला सवाल कहा जा रहा है आपसे कि मंगलवार के दिन महिला आगंतुकों की संख्या शनिवार के दिन महिला आगंतुकों की संख्या से एक बटा पांच ज्यादा थी। सबसे पहले तो आप ये जानो बच्चे कि मंगलवार के दिन महिला आगंतुकों की संख्या, आप कहोगे मंगलवार तो यहां पर है ही नहीं कहीं, लेकिन मंगलवार को रिलेट किससे किया गया? मंगलवार को रिलेट किया गया है शनिवार के दिन से। तो भैया पहले हम ये जानते हैं कि शनिवार को कितने लोग आए हैं। तो शनिवार का मतलब हुआ सैटरडे, और टोटल कितने हैं? टोटल अभी आपने देखे टोटल 400 लोग थे। ये बात जानते हो टोटल कितने थे? 400। नहीं समझे? देखिए शुरुआत में ही आपको दे रखा है कि टोटल 400 लोग हैं, ये बात आपको दी जाएगी, ये बातें आपको इंस्ट्रक्शन के थ्रू गिवन होगा। तो टोटल कितने लोग हैं? टोटल हैं आपके पास 400 और यहाँ भी है, हर जगह हर हर सवाल में टोटल कितना लेना है आपको, 400 लेना है। तो चलो अलग अलग इस 400 को अलग अलग बांट लेते हैं। ये जानते हैं कि इस 400 में फ्राइडे को कितने आए, सैटरडे को कितने आए, संडे को कितने आए। तो 400 का 25%, 25% बोले तो one fourth, one fourth part, one fourth part यानी कि 100 लोग आए हैं फ्राइडे को। 400 का 30% होता है 120, 120 लोग आए हैं, 120 लोग आए हैं सैटरडे को। और 400 का 45% निकालोगे तो कितना आता है 180, 180 लोग आए हैं संडे को। क्लियर? इतनी बात बताइए। देखिए 400 का 45% कैसे निकाला आप भी जान जाओगे। देखो मुझे 400 का 45% निकालना है ना, तो एक काम किए, यहां से दो पकड़े, इस 45 को दे दिए, 9 हो गया, 90 का मतलब 9, और 9 को यहाँ दो बचेगा 180 आ जाएगा। ठीक है, तो ये छोटी मोटी कैलकुलेशन आपको समझनी है। यहाँ पे टोटल कितने थे? 400।
अलग अलग कर लिया मैंने। अब हमें चूंकि यहां से महिला लेनी है, शनिवार की महिला पकड़नी है, तो शनिवार को महिला की बात करें तो टोटल कितने लोग आए हैं? 120, और 120 में 120 में यहां पर देखो तो 5 यूनिट महिलाओं को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये 5 यूनिट महिलाओं को रिप्रेजेंट कर रहा है। टोटल हमारे हिसाब से 7 5 12, 12 की वैल्यू है 120, तो एक की वैल्यू 10 आएगा, यानी शनिवार को जो महिलाएं आई हैं वो आई हैं 50। शनिवार को यदि महिलाएं आई हैं 50, तो 50 से एक बटा पांच ज्यादा थी कब? मंगलवार को। तो 50 परसेंट, एक बटे पांच का मतलब 20 परसेंट, बीस परसेंट ज्यादा थी, तो पांच पचास का 20 परसेंट जब आप ज्यादा करोगे तो कितना आएगा? 60। ये मुझे पता चल गया कि मंगलवार को जो महिलाएं आई हैं वो कितनी महिलाएं आई हैं। मंगलवार को जो महिलाएं आई हैं, जो वुमेन्स आई हैं, जो फीमेल्स आई हैं, वो कितनी आई हैं? 60। अब यदि मंगलवार के दिन पुरुष और महिला के बीच का रेशियो दे रखा है कितना? ग्यारह अनुपात छह। हमें पता है कि मेल और फीमेल का रेशियो दे रखा है कितना? ग्यारह अनुपात छह। और ये किस दिन का रेशियो है? ये है मंगलवार का रेशियो, जिसमें से हमने महिलाएं जान ली हैं कितनी आई हैं। हम बोल रहे हैं छह की वैल्यू सवाल में कितनी है? छह की वैल्यू साठ है। छह की वैल्यू साठ है तो एक की वैल्यू दस आएगी। और हमसे पूछा गया है कि मंगलवार के दिन आगंतुकों की संख्या, मतलब पुरुष और महिला दोनों को मिला के, तो पुरुष और महिला दोनों को मिला के यदि हम देखेंगे तो सत्तर आएगा। छह की वैल्यू साठ है, एक की वैल्यू दस है, सत्रह की वैल्यू एक सौ सत्तर है, यानी कि बी आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर हमारा राइट हो जाएगा। क्लियर ना? ये बात आप समझ पा रहे हैं कि नहीं? ये बात आप समझ पा रहे हैं कि नहीं? क्या एक बार फिर से बताया जाए? आप इसको दोबारा देख लीजिएगा, वीडियो शूट हो रहा है, अब ये तो कर ही सकते हो, इतना तो दोबारा तो देख ही लेना, ठीक है। चलिए अब देखिए दूसरा, देखिए इसी में दूसरा सवाल यदि हम बनाएं कि शनिवार को आए कुल आगंतुकों में से 35% वयस्क हैं। हम चाहते हैं इस सवाल को बिल्कुल स्लो मोशन से आपको बताएं, क्योंकि इस सवाल की बहुत सारी विशेषताएं हैं जो कि आपको सीखनी है। शनिवार को आए आगंतुकों में से 35% वयस्क हैं। सबसे पहले तो 35% की फ्रैक्शन जानो। ये वाला जब परसेंटेज हटता है ना भाई मेरे, तो 100 का भाग लगता है। अब इसको जब आप काटोगे, किससे काटोगे? 5 से, तो 20 बार जाएगा, इसको काटोगे तो 7 बार जाएगा। किसी भी भिन्न का जो हर होता है वो टोटल को बताता है। इसका मतलब ये हुआ कि शनिवार को जो कुल लोग आए हैं, वो कुल यानी टोटल लोग आए हैं वो कितने हैं? 20, जिसमें से जो वयस्क हैं वो कितने हैं? वो हैं 7। तो आपसे हम पूछें कि अडल्ट और जो चाइल्ड है, अडल्ट और जो चाइल्ड हैं उनमें क्या रेशियो है, तो आप कहोगे अडल्ट हैं 7 यानी वयस्क हैं 7, और तो चाइल्ड कितने बचे? 13। इनको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा टोटल? 20। किसी भी भिन्न का जो हर होता है वो टोटल को बताता है। टोटल है 20, जिसमें 7 हैं अडल्ट, तो बचे हुए चाइल्ड होंगे यानी कि 13। क्यों? क्योंकि ये फ्रैक्शन किसका था, ये परसेंटेज किसका था, ये वयस्क का परसेंटेज था। क्लियर?
अब एक वयस्क के टिकट की कीमत एक बच्चे की टिकट की कीमत से दुगनी है, एक बच्चे की टिकट की कीमत से दुगनी है। किसकी दुगनी कीमत है? अडल्ट की। किससे? बच्चे से। यदि बच्चे को एक यूनिट देना पड़ रहा है तो अडल्ट को दो यूनिट देना पड़ रहा है। अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये कितना चौदह, ये कितना तेरह, टोटल कितना सत्ताईस। हमारे हिसाब से टोटल खर्च सत्ताईस यूनिट है, उनके हिसाब से टोटल खर्च कितना है? इक्यासी सौ रुपए है। इस सत्ताईस की वैल्यू इक्यासी सौ, एक की वैल्यू तीन सौ, चौदह की वैल्यू चार सौ, बयालीस सौ। एक की वैल्यू तीन सौ, चौदह की वैल्यू कितनी आएगी? बयालीस सौ। हमने ये जान लिया कि टोटल जो अडल्ट्स का खर्चा है वो कितना है? बयालीस सौ। एक वयस्क की कीमत मुझसे पूछी गई है तो शनिवार को वयस्क कितने हैं, शनिवार को टोटल कितने लोग हैं? आप बोलोगे तीस परसेंट, चार सौ का तीस परसेंट कितना होता है? एक सौ बीस। अब एक सौ बीस में से पैंतीस परसेंट वयस्क हैं, तो एक सौ बीस का यदि हम सात बटा बीस निकालेंगे पैंतीस परसेंट, तो यहां से कितना आएगा? यहां से आ जाएगा आपके पास कितना? चार सौ बीस। तो बयालीस सौ में चार सौ बीस अडल्ट हैं, तो एक कैंडिडेट को कितना रुपए देना पड़ रहा है? एक कैंडिडेट को आप देखेंगे यहां से, ठीक है, एक कैंडिडेट को यहां से देखेंगे, एक जीरो कट जाएगा, सिर्फ बयालीस आएगा, यानी कि सौ रुपए। कितना आएगा? सौ रुपए। चार सौ बीस नहीं, सिर्फ बयालीस है, क्योंकि एक सौ बीस का सात बटा बीस निकालोगे सिर्फ बयालीस आएगा, और यहां से जब काटोगे तो कितना आएगा? सौ रुपए आएगा, यानी ई ऑप्शन राइट हो जाएगा। देखिए ये उतना इजी नहीं है जितना आप समझ रहे हो। क्यों? क्योंकि बेसिक हम लोग करके आए हैं, और अब जो हाई लेवल जा सकता है कि यानी कि एग्जाम में एग्जाम का पैटर्न जो अप लेवल का बन सकता है, जो एक्सेप्टेड पैटर्न हो सकता है, वो ये हो सकता है, इससे ज्यादा फिर टफ नहीं जा सकता, इससे ज्यादा फिर टफ नहीं आ सकता। आप ये सोच के बैठो कि नहीं हम सिंगल लाइन में सवाल करते जाएं और आंसर देते जाएं, तो वो तो अब मुश्किल है। क्यों? उसके लिए आपको फर्स्ट वीडियो देखना पड़ेगा पहले। फर्स्ट वीडियो देख करके जब आएंगे तब आप इस वीडियो को अडॉप्ट कर पाएंगे। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। ये सवाल बनाइए, इस सवाल को कैसे बनाओगे कि दिए गए तीनों दिनों में पुरुष आगंतुकों की संख्या कितनी है? तीनों दिनों में पुरुष आगंतुक, सबसे पहले तो हमारे पास 400 पुरुष थे, यहां पर टोटल पुरुष थे 100, टोटल कैंडिडेट 100 थे, यहां पे टोटल कैंडिडेट 180 थे, यहां पे टोटल, टोटल कैंडिडेट 120 थे। ये बातें आपने जानी। तो यदि हम बोलें कि 5 की वैल्यू, ये फ्राइडे है और फ्राइडे को हमारे हिसाब से आए हैं 100, तो ये 5 की वैल्यू 100 है, 1 की वैल्यू 20 है, 2 की वैल्यू 40 है। 7 5 12, 12 की वैल्यू 120 है, 1 की वैल्यू 10 है, 7 की वैल्यू 70 है। 4 5 9, 9 की वैल्यू 180 है, संडे को देखिए आप, 9 की वैल्यू 180 है, 1 की वैल्यू 20 है, 5 की वैल्यू 100 है। इसको आप ऐड करोगे तो ये 7 4 11 100 यानी 210, सी ऑप्शन राइट आ जाएगा। तीनों दिनों में पुरुष आगंतुकों की कुल संख्या कितनी आ जाएगी? कितनी आ जाएगी? 210। ये बातें आप समझ पाएंगे नहीं?
अरे भैया एक बात बताओ, इस 100 को किस रेशियो में तोड़ोगे? इस 100 को, ये 100 किसका है? फ्राइडे का है ना। फ्राइडे का मतलब दो अनुपात तीन के रेशियो में। अब हम आपसे कहें कि दो अनुपात तीन में इस 100 को बांटो, इस 100 को बांटो और यहां से मेल पकड़ लो, तो क्या कोनो दिक्कत आएगी? आप मुझे बताओ। तीन दो पांच की वैल्यू कितनी? 100, एक की वैल्यू कितनी? 20, दो की वैल्यू कितनी? 40। वही तो 40 लिखे हैं ये। ये सात पांच हम आपसे कहें, हम आपसे कहें शनिवार, शनिवार को कितने लोग आए? शनिवार को बताओ 120 लोग आए। शनिवार को कितने लोग आए हैं? आप बोलोगे शनिवार को 120 लोग आए हैं। अब 120 में सात पांच का रेशियो है मेल फीमेल में। अब हम आपसे कहें लल्ला 120 को सात पांच के रेशियो में बांटो, तो आप सात पांच का मतलब 12, 12 की वैल्यू 120, एक की वैल्यू 10, सात की वैल्यू 70, पांच की वैल्यू 50। आपको मेल पकड़ने यहां से 70 ले लो। इसी तरह से इसको बांट दिया। अब रेशियो ही तो बटा है, ये छोटी छोटी बातें हैं, इन पे यदि आपने पहली क्लास में गौर नहीं किया होगा तो दूसरी क्लास में ये आपको दिक्कत दे रही होंगी। मैं इस बात को समझ रहा हूं। फिलहाल आप सब बातें सीख चुके हैं और इनको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? 210 आ जाएगा। अब जैसे हम आपसे ये पूछे यहां से कि तीनों दिनों पुरुष आगंतुक तो आपने निकाल लिया, ठीक है, ये बताओ इसको कैसे बनाओगे? शुक्रवार को महिला आगंतुकों की संख्या, रविवार को महिला आगंतुकों की संख्या की कितने प्रतिशत है? अच्छा, शुक्रवार को महिला आगंतुकों की संख्या, अब आप शुक्रवार में लोग कितने हैं? टोटल थे 400, 400 का यानी इधर 100 है। अब इस 100 में हमें महिलाएं देखनी है। शुक्रवार को टोटल लोग कितने हैं? 100। इस 100 में रेशियो कितना? दो पांच का, यहां से महिलाएं पकड़नी है आपको। 5 की वैल्यू कितनी है? 5 की वैल्यू कितनी है? 100। एक की वैल्यू कितनी है? एक की वैल्यू कितनी है? 20। एक की वैल्यू 20 है और हमें यदि महिला जाननी है तो 3 की वैल्यू कितनी है? 60। यहां से महिलाएं 60 आ गई। अब हमें रविवार को महिला आगंतुक देखना है, तो रविवार का मतलब समझो जरा, ये रविवार को टोटल कितने लोग हैं? संडे को 180। 180, 4 5 9 की वैल्यू 180 है, 9 की वैल्यू 180 है, एक की वैल्यू कितनी है? एक की वैल्यू 20 है। तो यहां से महिलाएं देखें तो कितनी है? एक की वैल्यू 20 है तो 4 की वैल्यू कितनी है? 80। हमसे पूछा शुक्रवार को महिला आगंतुक, शुक्रवार को महिला आगंतुक की यदि हम बात करें तो शुक्रवार को महिला आगंतुक आ चुकी है 60। 60 का परसेंटेज निकालना है किससे? रविवार को महिला आगंतुक मतलब 80। तो 60 80 का कितने परसेंट है? आप अच्छे से जानते हैं 3/4 है। 3/4 का मतलब 75% होता है। नहीं पता तो 3/4 में 100 का गुणा कर लो। क्यों? क्योंकि परसेंटेज तो 100 पे निकलता है। ये परसेंटेज का साइन जब भी लगता है तो अकेले नहीं आता, ये 100 को साथ में लेके आता है। ये बात ध्यान रखो। कितना आ जाएगा? 75%। क्लियर? छोटा छोटा है ये परसेंटेज और कुछ नहीं है।
और आप देख रहे हैं कि इस तरह की डीआई, ये इस तरह की डीआई जिसमें आपके साथ पाई चार्ट के साथ साथ में इंफॉर्मेशन लगी होती है, कैसे बनाते हैं, क्लियर ना। एक बहुत ही फेमस सवाल बनता है डीआई में और इस दंड आरेख पे बनता है कि देखिए एक सवाल एग्जांपल लिया मैंने कि कंप्यूटरों की मार्च मांग में, मार्च महीने की मांग की तुलना में फरवरी महीने की मांग लगभग कितने प्रतिशत है। तो आप एक चीज समझिएगा, यहां पर परसेंटेज आपको फाइंड करना है, मतलब कंप्यूटरों की मार्च महीने की मांग, कंप्यूटरों की मार्च महीने की यदि हम मांग देखें तो कंप्यूटरों, ये मार्च महीना है और मांग का मतलब हमें ये, ये ब्लू कलर देखना है यहां से, तो ये ब्लू कलर मांग किसमें, मार्च में कितना है, 2000, ठीक है। तुलना में फरवरी महीने की मांग लगभग कितने प्रतिशत है, फरवरी महीने की मांग लगभग कितने परसेंट है, तो फरवरी महीने की मांग का प्रतिशत आपको फाइंड करना है, किससे, मार्च महीने की। और फरवरी महीने में यदि हम मांग देखें तो कितनी है, 100, यानी कि मुझे 100 का परसेंटेज फाइंड करना है किससे, 2000 से। परसेंटेज फाइंड करना है तो मल्टीप्लाई 100 तो बनता ही है, करना पड़ेगा। तो यहां से आप देखेंगे दो जीरो ये फिनिश हो जाएंगे और ये बीस पंचे सौ यानी कितना आ जाएगा, 5% आ जाएगा। फर्स्ट आंसर हमारा राइट बन जाएगा। 5% का मतलब first is the right answer. Getting my point? आप बात को समझ पाए हैं कि नहीं, बात को समझ पाए? एक बार फिर से देखें, एक बार आप फिर से देखिए जरा। सबसे पहले तो सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये होता है कि हमें मार्च महीने का परसेंटेज निकालना है या फिर फरवरी महीने का परसेंटेज निकालना है। सबसे बड़ी बात तो ये है लैंग्वेज में। तो आप एक चीज देखो, तुलना मुझे करनी है किससे, तुलना मुझे करनी है मार्च महीने की मांग से, और करनी किसकी है तुलना, कंपैरिजन करना किसका है, फरवरी महीने का कंपैरिजन करना है। तो बच्चे मेरे, जिसका कंपैरिजन करना होता है उसको अंश बनाते हैं, जिससे कंपैरिजन करना होता है उसको हर बनाते हैं। मुझे फरवरी महीने की मांग का कंपैरिजन करना है, फरवरी महीने की मांग का कंपैरिजन करना है, दैट इज ये हमारा न्यूमरेटर रहेगा, और किससे करना है, मार्च महीने की मांग से, दैट इज डिनोमिनेटर रहेगा। अब परसेंटेज में आंसर कंपैरिजन करके बताना है तो गुणे सौ तो करना ही पड़ेगा। अब मुझे बताओ, मांग फरवरी महीने, ये तो, अ, फरवरी महीने की मांग, मांग का, मांग के लिए मुझे ये कलर देखना है, वो भी फरवरी महीने का, यानी कितना है 100, कितना है 100, और फरवरी और मार्च में भी हमें मांग ही देखनी है जो कि 2000 है, तो और इंटू कितना करना है 100, परसेंटेज साइन लगाना है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, बीस पंचे सौ, कितना आ जाएगा 5% आंसर आ जाएगा, फर्स्ट राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर? आप ये देखो जरा, इसमें देखो ये भी बहुत प्यारा सा सवाल है, बहुत पूछा जाता है ये। ये सारे सवाल मैंने बहुत ही, अ, मतलब, अ, डिफरेंट रखे हैं, बहुत ही छटियल सवाल रखे हैं, आपको समझ में आएगा कि उत्पादन की तुलना में अधिक मांग। आपको बस एक लाइन पढ़नी है, उत्पादन की तुलना में अधिक मांग।
जस्ट इसका अपोजिट इधर लिखा होता है, मांग की तुलना में अधिक उत्पादन। देखो इधर अधिक क्या है, इधर अधिक क्या है, मांग, इधर अधिक क्या है, उत्पादन। ये बातें हैं जो कि आपको समझनी है। आप यदि सीख के पहले जाएंगे तो स्पीड में तेजी होगी। यदि आप ये सोचो कि हम एग्जाम हॉल में प्रैक्टिकल करें, एग्जाम हॉल में एक्सपेरिमेंट करें सवालों पर और आंसर निकालने की कोशिश करें, तो हो सकता है आप गलत भी वहां पे हों। जरूरी नहीं कि आप राइट आंसर करके आए। तो इसलिए चीजों को पहले से देख करके जाएं। उत्पादन की तुलना में अधिक मांग, मांग अधिक मतलब ये वाला कलर किस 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 सन में, किस किस मंथ में ज्यादा है, ये वाला कलर। तो पहला तो ये एक और दो, बाकी किसी महीने में मांग अधिक गई नहीं है, बाकी किसी महीने में मांग अधिक गई ही नहीं है, यानी दो ऐसे महीने हैं जिसमें मांग अधिक है। यदि दो ऐसे महीने हैं जिसमें मांग अधिक है तो बाकी के जो महीने होंगे उसमें उत्पादन अधिक रहा होगा, रहा होगा कि नहीं आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। टोटल महीने गिन लो कितने हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच में दो महीनों में मांग अधिक है तो बाकी के तीन महीनों में उत्पादन अधिक होगा। सीधे आंसर टिक करो दो अनुपात तीन, बात समझ रहे हो, सीधे आंसर टिक करो दो अनुपात तीन। कुछ बच्चे क्या करते हैं, पहले अधिक मांग वाले महीने गिनते हैं, फिर अधिक उत्पादन वाले महीने गिनते हैं और टोटल पांच से भी ज्यादा निकाल देते हैं। मैं तो ये कह रहा था, मैं तो ये कह रहा था, हालांकि देखो ये, इसका भी सम पांच है, इसका भी सम पांच है, इसका भी सम पांच है, तो पांच के केस में वो गलतियां कर बैठे हैं और ऑप्शन भी बहुत बारीक के देते हैं जिससे मिस्टेक होने के बहुत सारे चांसेस होते हैं। तो आप एक का काउंट कर लो, दूसरा अपने आप निकल आएगा। क्लियर? ये देखिए, ये तीन दंड आरेखों को एक साथ में मिलाकर के बनाया गया है, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और इसमें ग्लूकोज, क्रीम क्रैकर बिस्किट और नमकीन बिस्किट, तीन तरह के बिस्किट हैं। और सन उन्नीस सौ तिरानवे, चौरानवे, पचानवे, छियानवे, सत्तानवे का पूरा ग्राफ है। और सवाल पे आते हैं हम, जैसा पहला सवाल आप देख पा रहे हैं। एक बार वीडियो को रोक करके आप खुद से प्रयास किया करो, खुद से करने की कोशिश किया करो कि आप कर पा रहे हो या नहीं। सबसे पहले चौरानवे से पचानवे में निर्मित ग्लूकोज बिस्कुटों की संख्या में कितने परसेंट की गिरावट हुई है? चौरानवे से पचानवे कौन सा बिस्किट? Glucose biscuit. ग्लूकोज का मतलब हुआ ये वाला कलर, ब्लू वाला कलर। ग्लूको ग्लूकोज में ब्लू कलर देखना है। और चौरानवे से पचानवे, चौरानवे से पचानवे क्या ब्लू कलर में गिरावट हुई है? हाँ जी, गिरावट तो हुई है। पहले यहाँ ब्लू कलर तीस था, अब यहाँ ब्लू कलर साढ़े बाईस रह गया, गिरावट तो हुई है। इस गिरावट का हमें परसेंटेज बताना है, यानी इस कमी का परसेंटेज बताना है। मैं आपसे सीधा पूछता हूं कि तीस से साढ़े बाईस रह गया, कमी बताओ कितने की? जनाब आपका उत्तर होगा साढ़े सात की कमी। कितने की कमी? साढ़े सात की कमी। मेरी बात बहुत अच्छे से सुनना, यदि इसी कमी का मुझे परसेंटेज बताना हो तो कमी का परसेंटेज यानी कम का परसेंटेज हमेशा ज्यादा पर निकलता है और ज्यादा का परसेंटेज हमेशा कम वाली संख्या पे निकलता है, यानी ग्रेटर का परसेंटेज लेसर नंबर पे निकलता है और लेसर का परसेंटेज ग्रेटर नंबर पे निकलता है। भाई सुख का परसेंटेज दुख से निकालोगे ना, तकलीफें आज मिल रही हैं, जब कल आपकी जॉब लगेगी तभी तो उस सुख को महसूस कर पाएंगे आप। तो कंपैरिजन हमेशा दुख का कंपैरिजन सुख से, बड़े का परसेंटेज, बड़ा नंबर का तुलना हमेशा छोटे नंबर से होती है और छोटे का परसेंटेज हमेशा बड़े से किया जाता है, अपोजिट चलता है। तो कमी का परसेंटेज हमेशा बड़ी वाले नंबर से निकलेगा, यानी किससे निकलेगा? तीस से, इंटू कितना? सौ। बच्चा बच्चा भी इस बात को जानता है, एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये वाला दस इसको हटा देगा और पच्चीस परसेंट आंसर आ जाएगा। पच्चीस परसेंट की कमी यानी कि सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। क्लियर ना? सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ये बात बताओ, यहां से बताइए इस सवाल का आंसर कैसे करेंगे आप। बोला कि तिरानवे, पचानवे, सत्तानवे में निर्मित क्रीम क्रैकर बिस्कुटों की कुल संख्या और वर्ष चौरानवे छियानवे में उसी प्रकार की बिस्कुटों की कुल संख्या में अंतर बताओ। भैया तिरानवे में, तिरानवे में देखना है, तिरानवे में कौन से biscuit? Cream cracker biscuit. Cream cracker का मतलब मुझे रेड कलर लेना है। किस सन में रेड कलर लेना है? तिरानवे में रेड कलर लेना है। ये वाला तिरानवे का कलर हुआ, इसका रेड कलर कितना है? साढ़े बारह यहां से पकड़ना है। इसके बाद मुझे पचानवे का लेना है रेड कलर, यानी साढ़े सत्ताईस लेना है। फिर सत्तानवे का रेड कलर लेना है, यानी कि तीस लेना है। इन सबको पहले तो जोड़ो, कुल संख्या निकालो इन सबकी। कुल संख्या का मतलब जोड़ के आप एक चीज देखना, देखना जोड़ने का तरीका समझो। ये ढाई यहां से उठाए, ये ढाई उठाए और इस, इस साढ़े सत्ताईस को दे दिए, पूरे तीस हो गए। तीस और यहां दस बचा कितना हो गया? चालीस। और चालीस और तीस किसको नहीं पता? सत्तर। देखिए जोड़ लिया तुरंत, सत्तर आ गया। अब हमें बताना है यहां से कुल संख्या निकाली, वर्ष चौरानवे और छियानवे में उसी तरह की बिस्कुटों की संख्या। चौरानवे मतलब यहां से पच्चीस है, यहां से कितना है? पच्चीस, और छियानवे यानी कि यहां से ये, तो इनको जोड़ोगे तो कितना आएगा? इनको जोड़ोगे जनाब तो पैंतालीस आएगा। और इनके बीच का अंतर पूछा गया है, इनके बीच का अंतर पूछा गया तो बताओ पच्चीस होगा कि नहीं? इनके बीच का अंतर कितना होगा? पच्चीस हजार होगा कि नहीं? बस सिंपल सी बात, जो पूछे जोड़ घटाना गुणा भाग परसेंटेज कम ज्यादा का परसेंटेज एवरेज, यही तो डीआई है। अपने दिमाग से पहले तो ये निकालो बात कि डीआई बहुत डिफिकल्ट है। सबसे पहले तो अपने दिमाग से ये बात निकालो, ज्यादा जितना ज्यादा आप पैनिक होंगे ना, मैथ्स आपको उतना ज्यादा सताएगी। सबसे पहले अपने दिमाग का ये जो एक सेट कर रखा है कि बहुत कठिन है, इसको हटाओ पहले, ठीक है। कुछ नहीं है, बहुत साधारण है, मुझे पूरा भरोसा है पूरा हंड्रेड परसेंट पेपर करके आने वाले हो।
हंड्रेड परसेंट आप करके आने वाले हो यदि पूरे वीडियो आप सही सलामत देख रहे हो तो। टाइम पास कर रहे हो तो मैं नहीं बता सकता। यदि आपने वीडियो पूरे देखे हैं कंप्लीटली तो आप हंड्रेड परसेंट स्कोर करने वाले हैं। वीडियो देख के फिर मुझे कमेंट्स में बताना कितना फंसा। तीनों प्रकार के बिस्कुटों का कुल उत्पादन किस वर्ष न्यूनतम था? अच्छा एक बात बताओ, तीनों प्रकार के बिस्कुटों का उत्पादन यदि आपको चेक करना है तो ये सब हमें ऐड करना पड़ेगा कि नहीं? जब तक हम ऐड नहीं करेंगे तब तक नहीं बता पाएंगे। ऐड करने का तरीका फिर से देखो, ऐड करने का तरीका फिर से देखना, मुझे ये तीनों का अलग अलग चेक करना है। फिर से ये ढाई पकड़े इसको दे दिए, ये ढाई पकड़े इसको दे दिए, तो ये हमारे पास जो साढ़े, ये देखो ये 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 ढाई यहां से पकड़ो और ढाई यहां से पकड़ो तो पूरे पांच हो जाएंगे। तो ये बीस बचा और बीस दस तीस और तीस तीस साठ और साठ पांच पैंसठ, यहां से पैंसठ पूरा आ गया। क्लियर? अब इधर से पकड़ो, ये पचास, तीस बीस पचास और पच्चीस, ये यहां से पचहत्तर आ गया। यहां से देखो, यहां से देखना, ये ढाई उठा के इसको दे दिए, ये पूरे तीस हो गए, तीस और बीस पचास, पचास और पैंतीस पचासी यहां से बन गया। इधर देखो, ये तो सीधा सीधा कितना लिखा है, पचहत्तर लिखा है आपके पास। ये देखो ढाई पकड़े इधर तीस, तीस बीस पचास, पचास तीस अस्सी। अरे ढाई यहां से पकड़े इसको दे दिए तीस, यहां बीस बचे, तीस बीस पचास, पचास और तीस कितना होता है अस्सी। हमको बताना न्यूनतम। आप ही बता दो सबसे कम डाटा किसका है? अस्सी पचहत्तर पचासी पचहत्तर पैंसठ में सबसे कम डाटा किसका है? सबसे कम डाटा मुझे बता दो किसका है? तिरानवे का। उन्नीस सौ तिरानवे में ही है पचहत्तर, बाकी तो सब ठीक ठाक है, सब ज्यादा ही है। सबसे कम वाली वैल्यू बतानी है। ये काम बड़ी स्पीड से होंगे और ये स्पीड आपके अंदर तभी आएगी जब आप मेहनत करेंगे, चीजों को कॉन्टिन्यूअसली देखेंगे, सारे वीडियो लगातार देखेंगे और फुल देखेंगे वीडियो, ठीक है, तब आपके अंदर खुद कॉन्फिडेंस आएगा, सारी चीजें खुद समझ पाओगे। ये बताओ, ये बताओ इसको कैसे करोगे? तीनों प्रकार के बिस्कुटों का कुल उत्पादन किस वर्ष अधिकतम रहा? भैया अभी देखे थे यार, न्यूनतम का निकाले थे, तीनों को जोड़े थे, डाटा याद रखो अधिकतम है। अब अधिकतम डाटा किसका निकला था? पचासी वैल्यू निकली थी, पचानवे का अधिकतम डाटा गया था। मुझे याद है, आपको याद हो या ना याद हो, मुझे पता है मैंने अधिकतम किसका निकाला था, अधिकतम इसी का निकाला था। देखो ढाई इसको दे दिए थे तो ये पूरा हो जाएगा हमारे पास कितना, तीस बीस पचास, पचास और तीस पचासी, इसी का पचासी निकला था, बाकी किसी का पचासी है ही नहीं, बाकी किसी का पचासी है ही नहीं। मुझे डाटा याद है अभी। अब एक बार आपने डाटा निकाल लिया, उसी डाटा से न्यूनतम निकाल लिया करो, उसी डाटा से अधिकतम निकाल लिया करो। कभी कदार आपके एक सवाल की कैलकुलेशन का डाटा कई सवालों में यूज होता है, तो डाटा आप सुरक्षित रखें।